जय श्री श्याम, राधे राधे। आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आज के हमारे इस वेबिनार में और हमारे Astro Hemant प्लेटफॉर्म पर। जैसा कि हम सभी समझते हैं कि हमारी लाइफ में बहुत से अच्छे अच्छे पलों के अलावा कभी-कभी जीवन में कुछ समस्याएं भी आ जाती हैं। उन समस्याओं को दूर करने के लिए हम अलग-अलग Remedies का उपयोग करते हैं। कुछ Remedies ऐसी भी होती हैं जो विशेष समय के दौरान ही की जाती हैं या विशेष समय के दौरान उनका फायदा अच्छा या ज़्यादा मिलता है। आज का session Navratri special powerful remedies के बारे में रहने वाला है। इसके लिए हमारे साथ सरिता प्रभाकर जी आप सभी के समक्ष मौजूद हैं। सरिता प्रभाकर जी एक tarot card reader, numerologist, remedy expert और vastu और हीलिंग एक्सपर्ट भी हैं और बहुत सारी ऑकल्ट मॉडलिटीज़ की बहुत अच्छी जानकार भी हैं। मैं ज़्यादा समय को जाया न करते हुए सरिती जी, सरिता जी का स्वागत करता हूं। सरिता मैम, राधे राधे।
राधे राधे, राधे राधे सभी को।
जी, आप सभी लोग मैम को जय श्री श्याम कह सकते हैं या राधे राधे कर सकते हैं।
राधे राधे मैम।
राधे राधे। आप सभी का स्वागत है इस सेशन में, आज की क्लास में। और राधे राधे।
राधे राधे।
एक बारी या तो कमल जी सबको अगर हमें अनम्यूट कर दें, सब एक बारी में कर देंगे।
आप सभी अनम्यूट हो सकते हैं, सभी राधे राधे या जय श्री श्याम कह सकते हैं मैम को।
राधे राधे।
राधे
राधे राधे राधे मैडम।
राधे राधे मैडम।
राधे राधे।
राधे राधे।
जी मैम, आज शुरू करते हैं आज का सेशन।
जी बिल्कुल। जैसा कि आप सब जानते हैं कि हम लोग आज जुड़े हैं नवरात्रि के ऊपर बात करने के लिए, ठीक है। नवरात्रि की क्या इम्पोर्टेंस है हमारी लाइफ में, वो हमारे लिए जितने ऑस्पिशियस हम नवरात्रि को मानते हैं, ऐसे ही ऐसी क्या Remedies हैं जो हम इन नवरात्रिज में कर सकते हैं, वो सब हम आपको बताएंगे क्लास में। और जैसा कि अ, सबसे पहले तो मैं ये पूछना चाहूंगी कि क्या आप लोग जानते हैं कि कितनी तरह की नवरात्रि साल में आती है, साल में कितने नवरात्रे आते हैं? अगर कोई जानता है तो आप हैंड रेज कर सकते हैं, वर्चुअल हैंड रेज कर सकते हैं या चैट बॉक्स में भी लिख सकते हैं।
राधे राधे मैम। चार तरीके की नवरात्रि होती हैं, दो गुप्त नवरात्रि और दो उजागर।
राधे। बिल्कुल सही अंजलि जी, अंजनी जी ने बिल्कुल सही जवाब दिया कि चार तरह की नवरात्रि आती है। यहाँ पे आ, कई लिख रहे हैं दो तीन पांच, चार तरह की होती है। दो जिसको हम कहते हैं प्रकट नवरात्रि, जो हम सब करते हैं, मैक्सिमम लोग करते हैं, और दो होती है गुप्त नवरात्रि। गुप्त नवरात्रि जो होती है उसे पूरी तरह से गुप्त रखा जाता है, उसकी पाठ पूजा, उसमें दिया जलाना, हर एक चीज, उसका प्रसाद, प्रसाद का भोग लगाना, हर चीज जो है वो भोग, वो गुप्त रखी जाती है, ठीक है। और गुप्त नवरात्रि में ज्यादातर गुप्त वो लोग करते हैं गुप्त नवरात्रि जो सिद्धि पाना चाहते हैं, है ना, सिद्धि लेना चाहते हैं किसी चीज की, या इसे हम ये भी कर, कह सकते हैं कि उस समय पे तांत्रिक विद्या से चीजों मतलब अपनी जो आप सिद्धि का जो आपका प्रोसेस है वो आप तांत्रिक तरीके से कर सकते हैं। लेकिन ये जो प्रकट नवरात्रि है जो हम सब लोग करते हैं, आ, पहले इसे सिर्फ और सिर्फ हिंदू करते थे, लेकिन आज जो वक्त है उसमें सिख भी कर रहे हैं और बहुत से जैन भी हैं जिनको मैं जानती हूँ। कहने का मतलब ये है कि ऐसे बहुत से धर्म हैं जो अब नवरात्रि को मानते हैं और इन्हें बहुत नियम से और पूरी विधि विधान से इसको करते हैं, ठीक है। और इसकी जो आप जानते हैं कि जितने दिन नवरात्रि मतलब नौ दिन माता रानी के नाम के, जिस समय पे हम माता रानी के नौ स्वरूपों को पूजते हैं और उस समय पे दिन रात हम हर तरह से एक बहुत प्योर उसमें रहते हैं, प्योर एनर्जी में, और माता रानी का पाठ करते हैं। मन में किसी भी तरीके के कोई भी नेगेटिव ख्याल नहीं आते। ये एक चीज आप खुद ही देखिए कि ये अपने आप में कितना प्योर दिन होते हैं ये, या कितने माननीय ये दिन है कि सिर्फ एक नवरात्रि, जब आप घर में नवरात्रि की जोत जलाते हैं, चाहे वो अखंड जोत हो, चाहे एक आपने सुबह जलाई या शाम को जलाई, उसमें ही आप नौ दिन पूरी तरह से किसी, अगर जो लोग नॉनवेज खाते हैं नौ दिन वो प्याज लहसुन भी नहीं खाते, ठीक है। क्यों? क्योंकि उनको भी इस चीज का अंदाजा है कि इन दिनों की इतनी मान्यता है कि ये हमें इन दिनों में किसी भी तरह का कोई भी ऐसा काम नहीं करना जो कि सही नहीं है, ठीक है। और हम क्यों करते हैं नवरात्रि?
ये कोई जानता है हम नवरात्रि क्यों करते हैं? अर्श जैन, आपका हैंड रेज।
आप आप अपनी हैंड रेज कर सकते हैं अगर आप कोई उत्तर देना चाहते हैं, या चैट बॉक्स में टाइप कर सकते हैं।
जी।
जी मैम।
अ, माता की कृपा पा- के लिए बिल्कुल सही है, लेकिन नवरात्रि के पीछे क्या रीजन है, मतलब नवरात्रि क्यों शुरू हुई, नवरात्रि क्यों अ, इतनी ज्यादा हम लोग उसको इम्पोर्टेंस देते हैं? प्रशांत सिंह, आपका हैंड रेज है, क्या आप बताना चाहेंगे?
मैम माँ दुर्गा ने महिषासुर के साथ नौ दिन लड़ाई मतलब युद्ध किया था। मतलब वो नाइन्थ डे उन्होंने उस पर विजय पा लिया था, इसीलिए शायद नौ दिन नवरात्रि सेलिब्रेट होता है।
आ, बिल्कुल सही। माता रानी ने जिस समय पे, जैसे कि आ, हमारे त्रिदेव भी जो आ, इतने सारे असुर राक्षस ये सब इतना, जैसे महिषासुर जो है उसने वरदान लिया था कि उसे कोई भी देवता उसका वध नहीं कर सकते, कोई असुर उसे मार नहीं सकते, कोई भी नर उसे मार नहीं सकता, ठीक है। ऐसे ही और भी असुर थे जिनको देवता भी नहीं मार पा रहे थे, ठीक है। और अपने ही दिए हुए वचनों की वजह से, अपने ही दिए हुए जो उन्होंने उनको वचन दिए, जिन उन वजहों से वो उनको खुद भी नहीं मार पा रहे थे। तब जिस समय पे महिषासुर ने बहुत ज्यादा ही एक तरीके से अगर हम मैं आज की लैंग्वेज में बोलूं कि आतंक मचा दिया, देवताओं का वध करना स्टार्ट कर दिया, उस समय पे देवता लोग गए त्रिदेव दे, त्रिदेव के पास। त्रिदेव मतलब ब्रह्मा, विष्णु, महेश, इनके पास गए और इनसे जब पूछा तो उन्होंने बोला कि इनको हम भी कुछ नहीं कर पा रहे हैं। तब इन तीनों ने मिलकर अपनी ऊर्जा से या अपनी जो इनके पास जो इनकी एक रोशनी है ना, उससे महा आदि शक्ति माता रानी का ध्यान किया और तब श्री दुर्गा माता ने अवतार लिया। और उस समय पे जब वो महिषासुर जो है वो दुर्गा माता को देखकर अट्रैक्ट हुए और उन्होंने इनको शादी के लिए बोला, तो दुर्गा माता ने उन्हें बहुत बारी गुस्से से भी समझाने की कोशिश करी, लेकिन जब महिषासुर ने उनसे बार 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 जब वो जिद कर रहे थे तो दुर्गा माता ने उनको बोला कि ठीक है, पहले युद्ध करेंगे, अगर युद्ध में तुमने मुझ, मुझे हरा दिया तो मैं तुमसे शादी कर लूंगी। और ये जो लड़ाई है उनकी नौ दिन तक चली और नाइन्थ डे उन्होंने महिषासुर का वध कर दिया।
ठीक है। इसलिए नौ दिन तक हम माता रानी के अलग अलग स्वरूपों का ध्यान करते हैं, अलग अलग स्वरूपों की पूजा करते हैं। आपने देखा होगा जब लोग आजकल हर सोसाइटी में या वैसे भी अलग अलग घर में नौ दिन लोग कीर्तन करते हैं, अलग अलग घर में कीर्तन होते हैं, मंदिर में कीर्तन होते हैं, तो वो पूरा एनवायरनमेंट जो है वो पूरी तरह से इतना एनर्जेटिक होता है। तो इस समय पे आप सोचिए कि जब हम कोई भी रिचुअल करते हैं या कोई भी रेमेडी करते हैं तो उसकी एनर्जी किस लेवल पे होगी, उसका असर किस लेवल पे होगा और वो हमारे लिए श्योर शॉट काम करती है। अब ऐसे तो नवरात्रे जैसे मैंने बताया कि मैक्सिमम लोग करते हैं, लेकिन एक होता है करना, एक होता है विधि से करना। एग्री करते हैं मेरी इन दोनों चीजों से? इन दोनों चीजों में क्या फर्क है? चैट बॉक्स में कोई बता सकता है इन दोनों चीजों में क्या फर्क है? एक करना और एक प्रॉपर विधि से करना। एक होता है हमने कर लिया, हमें नहीं पता कि वो सही है या गलत है, उसका असर हम पे सही आ रहा है या गलत आ रहा है। एक होता है हमने पूरा विधि से किया जिससे खुश होके माता रानी हमें सौभाग्य देगी ही देगी। बिल्कुल गाइडेंस से लाभ बढ़ जाता है, ठीक है। अब जैसे मान लीजिए कई लोग हैं वो खेतरी बीजते हैं, जो हम जौ बीजते हैं उसको हम खेतरी कहते हैं, राइट। अब बहुत से लोग हैं जो जौ बीजते हैं, लेकिन उनको ये पता है कि जौ बीजना है, लेकिन उसके बाद उसे क्या करना है कि क्या, और वो लोग घर से चले जाते हैं या मान लीजिए किसी दिन नाइट आउट भी कर लिया, कोई बात नहीं, तो यहाँ पे उन्होंने करा तो सही, खेतरी तो अपने घर में उन्होंने लगाई, ठीक है, लेकिन उसके बाद अगर हम वहाँ पे ताला लगा देते हैं तो हम उसका अनादर करते हैं। इसका मतलब होता है कि हमने माता रानी को घर में बुला के और हम खुद गायब हो गए। अगर हमारे घर में कोई मेहमान आता है, चाहे वो दो दिन के लिए आए या चार दिन के लिए आए, हम ये तो नहीं सोच सकते कि इसको आए हुए तो चार दिन हो गए हैं, चलो अगर आज मैं सारा दिन बाहर भी हूँ तो कोई बात नहीं। तो क्या ऐसे अगर हमारे साथ ऐसा हो तो क्या हमें अच्छा लगता है? हम सोचते हैं चार दिन के लिए तो गए थे, अगर मान लो वो एक दिन के लिए ना जाते या हमें साथ ले जाते तो ज्यादा अच्छा होता, हम भी अपना टाइम निकाल के आए हैं। तो वही चीज है कि जिस तरह से अगर कोई भी नियम बने हैं, हमें उन नियमों को मानना चाहिए, उन नियमों के अनुसार चलना चाहिए। जब हम नियम से चलते हैं तो सक्सेस हमें हर, हर तरीके से मिलती है, ठीक है। अब जैसे कि मैंने बोला कि अब ये जो हमारी जिसके बारे में हम बात कर रहे हैं, हम जिस क्लास के बारे में बात करने जा रहे हैं, अ, सर आप वो चला सकते, कोर्स का बता देंगे एक बारी?
हाँ मैम, मैं शेयर कर देता हूँ, आप कंटेंट के बारे में बता सकते हैं।
जी जी जी, बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। ये हम नवरात्रि से पहले क्यों लेकर आए क्लास, ताकि आप सब लोग, हाँ जी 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 बिल्कुल हो रही है।
यस मैम, स्क्रीन शेयर हो रही है जी।
हम लोगों का नवरात्रि से पहले ये कोर्स लेकर आने का क्या मकसद है, ताकि आप सब भी इन नौ दिनों का पूरा भरपूर फायदा उठा सकें। भरपूर फायदा कैसे उठाएँगे आप? इसके अंदर आपको कलश स्थापना कैसे की जाती है, प्रॉपर विधि, प्रॉपर टाइम आपको बताया जाएगा कि आप इस टाइम के अंदर कलश की स्थापना करेंगे। क्योंकि ये चीजें ऐसे नहीं है कि जब आपका दिल किया आपने तब कर लिया, अच्छा आज नवरात्रि शुरू हो गए, चलो अब मैं दस बजे उठूँगा तो ठीक है कोई बात नहीं है, दस बजे उठूँगी तो मैं कोई बात नहीं, मैं ग्यारह बजे तक अ, कलश स्थापना कर दूँगी, ठीक है। और अगर किसी के घर में कलश स्थापना नहीं भी होती है, ठीक, तो मैं उनको एक बार ही बताना चाहूँगी, अगर आप ये कलश स्थापना करते हैं तो उसका मतलब होता है कि आप अपने घर से दरिद्रता दूर करके, अपने घर की जो भी नेगेटिविटी है वो दूर करके घर में पॉजिटिविटी लेकर आते हैं। जब आप लोग हवन करवाते हैं, आप देखते हैं ना वहाँ पे भी कलश रखा जाता है। वो किस लिए होता है? क्योंकि कलश को हम शुभ मानते हैं। और अगर आप नवरात्रों में कलश स्थापना करते हैं और प्रॉपर विधि से प्रॉपर टाइम पे शुरू करके उसी टाइम के अंदर खत्म करते हैं, तो आप देखेंगे कि आपकी, आप अपने अंदर, अपने घर के अंदर, अपनी लाइफ में, ना कि सिर्फ आपकी अपनी लाइफ में, आपके घर में जो सदस्य आपसे जुड़े हुए हैं उन हर किसी की लाइफ में जो चेंज आएगा वो आप फील करेंगे, ठीक है। अब जैसा कि इस कोर्स में हम आपको दिखा रहे हैं कि हम आपको क्या-क्या सिखाएँगे। ये हमारा तीन दिन का क्लास रहेगी जिसके अंदर हम आपको सौभाग्य प्राप्ति यंत्र, कलश स्थापना तो मैंने आपको बता दिया कि वो पूरा विधि विधान आपको बताया जाएगा कि कैसे कलश स्थापना करनी है, ठीक है। उसके बाद सौभाग्य प्राप्ति यंत्र, जिसे कि हम अक्षय पात्र यंत्र भी बोल सकते हैं। अक्षय पात्र यंत्र क्या हो गया, कोई जानता है अक्षय पात्र यंत्र?
अक्षय पात्र यंत्र का मतलब होता है जो कभी खत्म ना हो। मतलब मान लीजिए अगर आपके घर से सुख समृद्धि धन कभी खत्म ना हो, उसे कहते हैं अक्षय पात्र। वो यंत्र कैसे बनाया जाएगा, उसकी स्थापना आप कैसे करेंगे, वो आपको बताया जाएगा इसमें। अक्षय पात्र जो है ये ऋषि मुनियों के टाइम से चलता आ रहा है। ऋषि मुनि भी इसका इस्तेमाल करते हैं और करते थे। यहाँ तक कि अगर आपने महाभारत देखी हो या सुनी हो, उसमें आपने देखा होगा कि पांडवों ने भी इसका इस्तेमाल किया था, जब उनके पास बहुत से ऋषि आ गए थे खाने के लिए और उनके पास घर में दाना, कुछ अनाज नहीं था, ठीक है, थोड़ा सा अनाज था, लेकिन उस थोड़े से अनाज में से सारे ऋषियों ने खाना खाया और उसके बाद भी उसमें खाना था। तो इस तरह से जी बिल्कुल घर में कोई भी एक व्यक्ति रह सकता है, अ, अ, वो जो खेतरी है उसके पास। और अक्षय पात्र बिल्कुल ये कृष्ण जी ने दिया था द्रौपदी को। वही अक्षय पात्र आप सोचिए अगर आपको मिल जाए, ठीक है, हम ये तो नहीं कह रहे कि स्वयं कृष्ण जी हमें वो दे रहे हैं, लेकिन हम ये मान के चलेंगे कि उन्होंने जरिया बनाया कि हमें किसी तरीके से ये चीज पता चली और हमने इसको किया। जी बिल्कुल आपको रिकॉर्डिंग्स मिलेंगी, क्लास की रिकॉर्डिंग्स आपको डेफिनेटली मिलेगी, ठीक है। और इसके साथ साथ आपको कलश स्थापना और ये सौभाग्य प्राप्ति यंत्र या अक्षय प्राप्ति यंत्र जिसको हम कहते हैं वो आपको बनाना बताया जाएगा, किस टाइम पे बनाना है वो बता, बताया जाएगा। देखिए जैसे अगर मैंने कहा कि ये वाला यंत्र, अगर आप यूट्यूब खोलेंगे आपको बहुत सारे यंत्र दिख जाएँगे, लेकिन कहीं पे भी एक्यूरेट टाइम मेंशन नहीं होगा कि उस दिन का। इसीलिए वो चीज मैं अभी आपको नहीं बता रही हूँ कि वो कैसे बनेगा, क्योंकि उस समय का जो टाइम है, कितने बजे बनाए बनेगा, कितने से कितने बजे के बीच में, ठीक है, वो आपको बताया जाएगा क्लास के अंदर। उसके बाद आपको गुड लक अट्रैक्शन की साधना कैसे की जाती है वो बताया जाएगा, और आपको अष्ट सिद्धि पोटली कैसे बनानी है वो बताया जाएगा। अष्ट सिद्धि पोटली जिसको कि आप इस नवरात्रि से लेके आप अगली नवरात्रि तक अपने पास रखेंगे और आपके घर में बरकत, आपके घर में लक्ष्मी, आपके घर में सुख समृद्धि सब आएगा।
और ये सब चीजें आप ये देखिए कि जब आप नवरात्रों में करते हैं, जब ऑलरेडी एनर्जी इतनी ज्यादा प्योर है, इतनी ज्यादा हाई है, उस समय पे बनाई गई ये सब चीजें आपकी लाइफ में कितना चेंज लेकर आएँगी। ये जिसे कहते हैं ना कि श्योर शॉट, अगर आपने उसे दिल से किया है तो आपको इसके श्योर शॉट रिजल्ट्स मिलेंगे। उसके बाद आपको मनी मैग्नेट रेमेडी बताई जाएगी और नवरात्राज में मनी के लिए किस तरह की स्पेशल आप रेमेडी कर सकते हैं। अगर आपका पैसा कहीं फंस गया है उसके लिए, आपको जॉब में कोई दिक्कत आ रही है, किसी भी तरीके की जॉब मिल रही, मिल नहीं रही, या आपको जॉब में डोमिनेट कर रहे हैं या आपको अच्छे रिजल्ट्स नहीं मिल रहे हैं, उसके लिए आपको बताई जाएगी Remedies. बिजनेस ग्रोथ के लिए आपको Remedies बताई जाएँगी। आप किसी डेट में हैं वो कैसे निकालें, ठीक है। सबसे बड़ी चिंता अगर आज की डेट में इंसान के ऊपर अगर है तो अगर उसने किसी से उधार ले रखा है और वो उसको उतार ना पा रहा हो तो ये सबसे बड़ी समस्या है। क्यों? क्योंकि ये सिर्फ एक आ, सोच नहीं है, ये उसकी बीमारी का कारण भी बनती है, ये उसके घर में हर समय दुख का, क्लेश का कारण भी बनता है, ठीक है। तो उस चीज से आप कैसे बाहर आए, उसके लिए आपको Remedies बताई जाएँगी। और बेबी कंसीव करने के लिए आप क्या कर सकते हैं वो आपको बताया जाएगा। हैप्पी मैरिड लाइफ के लिए आपको बताई जाएँगी Remedies कि क्योंकि ये बहुत कॉमन हो गया है अब कि या तो आ, पैसे की वजह से या काम की वजह से या किसी भी आ, घर के बाकी लोगों के साथ रिलेशन की वजह से इंसानों की मैरिड लाइफ बहुत खराब हो रही है, ठीक है। उससे क्या हो रहा है, या तो लोग भटक रहे हैं अपने रास्ते से, ठीक है, और या फिर अपने को नुकसान पहुँचाने की सोचते हैं, या फिर जस्ट एक जिसे कहते हैं कि जिंदगी काटने के लिए जी रहे हैं। तो हमें अगर ईश्वर ने इतनी सुंदर जिंदगी दी है तो हम क्यों मर मर के जिए, क्यों ना हम उसका पूरा फायदा लें और पूरी उसको एक खुशी से जिए, ठीक है। तो आपको हैप्पी मैरिड लाइफ के लिए भी इसमें बताया जाएगा, मैरिज में डिले हो रही है उसके लिए भी बताया जाएगा। कोर्ट केस, कोर्ट केस आजकल कई बारी अगर हमने कुछ गलती करी है तो बन हम पे आ, आ जाते हैं, या फिर कई बारी बिना किसी कारण के हम लोग फंस जाते हैं किसी ना किसी चीज में, ठीक है। आपको कोर्ट केस के लिए भैरव कवच सिखाया जाएगा कि वो कैसे बनता है, और भैरव कवच जो है वो एक श्योर शॉट रेमेडी है कोर्ट केस में अपने हक में फैसला सुनने के लिए। अगर आपको पता है कि आप जेन्युइन हैं आप इसको करते हैं तो श्योर शॉट आपको इसके रिजल्ट्स मिलते हैं, ठीक है। इसके अलावा आपको और भी चीजें इसमें बताई जाएंगी, ठीक है। तो आप समझ रहे, अब आप देख रहे होंगे कि ये कितनी स्पेशल क्लास होगी। तीन दिन की ये क्लास है। अगर आप इसे अटेंड करते हैं तो आप इन नौ दिनों का नौ देवी माता से पूरा पूरा अपने लिए, जैसे कहते हैं वरदान मांग लेना, वो वाली बात होगी, ठीक है। कमल जी ये आ, हाँ जी
जी मैम, जी जी। तो जैसा कि आप सभी स्क्रीन पर देख रहे हैं कि ये जो हमारी थ्री डेज की क्लास है ये थर्टी सितंबर से स्टार्ट हो रही है। इसका जो टाइमिंग रहेगा वो शाम को पाँच बजे से रहेगा। और आप अगर इसमें एनरोल करवाना चाहते हैं तो आपको ट्रिपल सेवन यानी कि seven hundred seventy seven rupees आपको पे करने होंगे। जी मैम, एक मिनट, मैं हमारे अकाउंट की डिटेल बता देता हूँ।
जी जी जी
अगर आप इस क्लास में एनरोल करवाना चाहते हैं तो आप हमें हमारे दिए गए अकाउंट्स में पेमेंट के थ्रू डिपॉजिट करवा सकते हैं और एनरोलमेंट करवा सकते हैं। इसके अलावा आप क्यूआर कोड भी स्कैन करके पेटीएम, गूगल पे या फ़ोन पे के थ्रू पेमेंट डिपॉजिट करवा सकते हैं। हमारा जो मोबाइल नंबर है, चाहे तो आप ये नोट भी कर सकते हैं, eight two zero nine six double seven nine seven nine. आप हमें कॉल करके कोई भी जानकारी प्राप्त कर सकते हैं या हमारा YouTube channel Astro Hemant YouTube channel भी आप विजिट कर सकते हैं। Okay ma'am.
जी। कोर्स से रिलेटेड अगर किसी का कोई क्वेश्चन है तो अपने हैंड रेज कर सकते हैं। अब इस जैसे कि जो हम कोर्स में Remedies बताएंगे वो तो अलग हैं, इसके अलावा और क्या कर सकते हैं आप इन नवरात्रों में। जैसा कि अगर मैं आपको एक रेमेडी बताती हूँ फॉर हैप्पी मैरिड लाइफ, ठीक, फॉर हैप्पी मैरिड लाइफ उसमें आपने क्या करना है, माता रानी के आगे घी का दिया जलाएंगे, ठीक है, उसमें दो लौंग रख देंगे और दुर्गा स्तोत्रम का पाठ करेंगे, ठीक है, दुर्गा स्तोत्रम का पाठ करेंगे और साथ में आप चमेली का इत्र वो माता रानी को भेंट करेंगे, ठीक है। ये आप करेंगे फॉर हैप्पी मैरिड लाइफ। ये जो मैं आपको बता रही हूँ ये उस कोर्स से टोटली डिफरेंट है, उसके अंदर आपको और भी बताया जाएगा जो कि किस टाइम पे करना है वो सब बताया जाएगा, ठीक है। लेकिन इसे कोई भी कर सकता है। ये है हैप्पी मैरिड लाइफ के लिए, जिसकी लाइफ में किसी भी तरीके की अगर कोई हर्डल्स आ रही हैं या अपनी फैमिली लाइफ में वो खुश नहीं है, वो इसको कर सकते हैं। और अगर हो सके तो बनाना ट्री लगा सकते हैं जी। अ, माता रानी के आगे दिया जलाएंगे और उस दिए में दो लौंग डाल देंगे। दो लौंग डालने के बाद एक चमेली का, जैस्मिन का मतलब इतर माता रानी के आगे आप चढ़ा देंगे, ठीक है। और उसके बाद माता रानी से प्रे करेंगे अपनी हैप्पी मैरिड लाइफ के लिए, ठीक है। इसके साथ साथ आप और क्या कर सकते हैं, एक केले का पेड़ आप लगवा सकते हैं, ठीक है। चाहे मंदिर में लगवा दीजिए या अपने घर के बाहर लगवा दीजिए। Clear? Clear?
Excuse me ma'am, चैट बॉक्स में कुछ क्वेश्चंस हैं, जैसे एक अ, रोमिल जी हैं।
जी जी जी
रोमिल जी ने कोई क्वेश्चन भेजा था, एक बार उनसे बात कर लेते हैं।
जी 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 बिल्कुल।
जी अनम्यूट करिए रोमिल जी, रोमिल अग्रवाल जी।
हेलो
जी कहिए।
जी जी
मैम, नवरात्रि में एनिमी के लिए कुछ कि शत्रु परेशान करो सब आपका अच्छा करते हैं ना मैम? कि
जी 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 जी।
आप सब कर लिए उसके बाद भी आपके एनिमीज अगर नॉर्मली इश्यूज आ रहे हैं आजकल तो उसके लिए।
देखिए उसके लिए भी बत, उसके लिए भी बताया जाएगा। ले, अ, लेकिन आप ये देखिए ना कि जिस समय पे अगर आप आपने मान लीजिए एक पोटली बनाई या आपने अ, कलश की स्थापना करी है ना, तो उसमें जैसे मैंने बताया कि आपको बहुत सारे अ, जो भी पॉजिटिविटी है वो आपके घर में आ गई।
जी मैम। जी जी जी
जब वो आती है तो इट मीन्स कि आपकी लाइफ से हर तरह की नेगेटिविटी चली गई, नेगेटिव लोग चले गए, नेगेटिविटी चली गई।
जी
लेकिन इसके अलावा आपको अ, उनके लिए भी बताया जाएगा जो आपको नुकसान पहुंचाने की कोशिश करते हैं,
जी
बिल्कुल बताया जाएगा आपको।
हाँ।
जी मैम, एक क्वेश्चन और आया था, गवर्नमेंट जॉब के बारे में किसी ने पूछा था मैम, तो कुछ बता सकते हैं उसके बारे में आप अभी?
हम्म हम्म। देखिए अभी तो मैं, अभी जो मैं बताऊँगी ये इन जनरल रेमेडी है, नवरात्र से रिलेटेड मैं अभी जो है वो मैंने इसीलिए आपको बोला नवरात्र से रिलेटेड जो भी Remedies हैं वो कोर्स में हम इसलिए बताएँगे क्योंकि उसका हम प्रॉपर टाइम, प्रॉपर उसका जो भी आ, आ, कि, जो उसका परफेक्ट टाइम है, है ना, उसमें हम उसको बनाएँगे, वो हम आपको बताएँगे। अभी मैं आपको बता रही हूँ कि अगर किसी को गवर्नमेंट जॉब में प्रॉब्लम आ रही है या मिल नहीं रही है, ठीक है, वो क्या करेंगे, जिनको जॉब मिल नहीं रही है वो क्या करेंगे, एक बांसुरी लें, एक बांसुरी के अंदर चीनी भर दें, ठीक है, चीनी भरने के बाद उसे रात में, ठीक है, रात में आप उसे लेकर जाएँगे किसी ऐसी जगह पे जहाँ पे मिट्टी हो, लेकिन आपको वहाँ पे कोई देखे ना, ठीक है, आपने लेके जाना है, चाहे तो जब आप घर से जा रहे हैं क्योंकि उसके होल्स में से चीनी गिर सकती है तो आप वहाँ पे टेप लगा लेंगे, ठीक, आप वो लेके जाएँगे और उसके बाद आप क्या करेंगे, इसको मिट्टी में दबा देंगे, टेप निकाल के, ऐसे के ऐसे ही इसको लिटा के दबा देंगे, ये विश करते हुए, ये अफर्मेशन करते हुए कि मुझे बहुत जल्दी गवर्नमेंट जॉब मिल गई है। लेकिन जब आप ये कर रहे हैं आपको कोई देखे नहीं, आपको कोई टोके नहीं, और जब आपने दबा दिया उसे मिट्टी में और आप वहाँ से वापस जब आएँगे तो आपने पीछे मुड़ के नहीं देखना है, ठीक है। आ, ये क्या आ, पूछ रहे हैं, एनर्जी बहुत, ये सैमसंग से कोई मतलब उन्होंने उनका नाम नहीं लिखा हुआ है, एनर्जी बहुत लो रहती है पूरा दिन, तो आप ये करके देखिए, आप चेंजेस देखेंगे इसके अंदर, ठीक है।
मैं ड्राइंग बना के देखो, मुझे एक अच्छा फ्लावर बनाना।
जी मैम, बात ही कर लेते हैं। सैमसंग नाम से है यहाँ पर, उनका
ठीक है,
जी।
नाम नहीं आ रहा। जी आप बात कर सकते हैं।
जैसा कैसे बना।
जी अ,
आवाज आ रही है, वो अनम्यूट कर लें एक बार ही अपने को। हाँ जी, हेलो।
जी हेलो मैम।
हाँ मैम, मुझे यही पूछना है कि मेरी एनर्जी बहुत लो रहती है, तो ये जो आपका कोर्स है ये मैं टाइम पे रिचुअल्स कर नहीं पाऊंगी, तो उससे भी कुछ फर्क पड़ेगा? जैसे मैं लेट सो के उठूं या मैं उठ के घर के थोड़े बहुत इंपॉर्टेंट काम करके मैं फिर एक डेढ़ दो घंटे दोबारा सो जाती हूँ।
देखो वैसे तो जो आपको टाइम दिया जाएगा दो टाइम दिए जाते हैं, ठीक है, जैसे कि अ, सुबह का टाइम या फिर उसके बाद उसका नेक्स्ट टाइम कब होगा, ठीक है।
हम्म।
जैसे मान लीजिए कि अ, कलश स्थापना है, उसका तो सुबह का टाइम है, ठीक है, वो आपको सवा छह से साढ़े सात बजे के बीच में करना है कलश स्थापना अगर आप करते हैं।
ठीक। हम्म।
थोड़ा बहुत ऊपर नीचे मतलब कुछ मिनट कुछ मिनट मतलब एक दो मिनट ऊपर नीचे चलते हैं तो कोई ऐसी बात नहीं है।
हम्म,
लेकिन देखिए अगर कोई मुहूर्त निकाला जाता है, है ना, तो उस मुहूर्त का एक अपना ही असर होता है, क्योंकि उस समय वो सारे ग्रह, वो सारी जो भी उस समय की एनर्जीज हैं, उस समय पे वो हायर उसमें है, ठीक है।
जी।
तभी तो देखिए कि ये अगर हम ये करते हैं, ठीक, अगर कोई भी चीज इतनी आसानी से मिल जाए फिर तो हर इंसान ही आज की तारीख में अमीर हो, हर इंसान आज की तारीख में सुखी हो।
हम्म हम्म, जी जी।
लेकिन अगर हमें वो सुख चाहिए, है ना, वो पैसा भी चाहिए, अपनी लाइफ हम अच्छे से जीना चाहते हैं, तो उसके लिए कहीं तो एफर्ट्स हमें भी करने पड़ेंगे, ठीक है।
हम्म हम्म, जी बिल्कुल।
तो आप ये कर सकते हैं कि इसके अंदर, क्योंकि बहुत सारी ऐसी हैं जिसके अंदर कुछ Remedies आपको ऐसी हैं जो आपको दो टाइम दिए जाएंगे, जैसे सुबह कर लो या शाम को कर लो, ठीक है।
अच्छा ठीक है।
या ये भी है कि कुछ ऐसा भी है कि जो आप शाम के समय कर सकते हो या फिर दिन में बिल्कुल अर्ली मॉर्निंग भी अ, नहीं करना तो कम से कम अगर आप सो के उठते हैं तो कितने बजे तक सो के उठ जाते हैं?
हम्म, अच्छा। मैं फाइव थर्टी उठ जाती हूँ, लेकिन फिर मैं अ, जो भी किचन का छोटा मोटा काम है, बच्चों को स्कूल भेजकर मैं सेवन सेवन फिफ्टीन के अराउंड दोबारा सो जाती हूँ फिर।
ओके, तो कोई बात नहीं। देखिए उसके बाद जो भी Remedies अगर होंगी जो ग्यारह बजे से पहले करने की होंगी वो तो आप कर सकते हो, इवनिंग वाली होंगी वो तो आप कर सकते हो, ठीक है ना।
जी जी बिल्कुल, वो तो हो जाएगी, हाँ। जी जी जी।
अब मान लीजिए जैसे मैंने बोला कि इस समय की जो Remedies है, है ना, वो अपने आप में, अब जैसे कंसीविंग के लिए अगर मैं बोलूं, है ना, अगर हमें वो चीजें, मतलब ये एक ऐसा आशीर्वाद है ईश्वर का, ठीक है, जो लोग कंसीव कर लेते हैं, अगर किसी को इसके अ, किसी के पास ये आशीर्वाद नहीं है भगवान का, है ना, और अगर उसको ये इतना सुंदर टाइम, अगर इतना सुंदर मुहूर्त अगर मिला है, और अगर वो इंसान सोचेगा कि नहीं अब मैं इस समय पे नहीं करूंगा, मैं बाद में चलो फिर कभी और कर लूंगा, तो इट मीन्स वो अपने आप से उस चीज को छोड़ रहा है।
हम्म हम्म। दूर कर रहे हैं जी।
दो चीजें होती है ना, एक होता है कि हमें मौका नहीं मिला, ठीक है, हमें किसी चीज का मौका नहीं मिला, वहां हम गुनहगार नहीं है, क्योंकि वहां पे ईश्वर को अभी वो राइट टाइम नहीं लग रहा, एक है हमें मौका मिला लेकिन हमने वो मौका लिया नहीं किसी भी रीजन से, तो वहां पे हम और हमें वो चीज चाहिए, तो वहां पे हम गुनहगार हैं, क्योंकि ईश्वर चाहता था कि तुम ऐसा करो लेकिन हमने वो नहीं किया।
हम्म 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 हम्म। हम्म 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 हम्म, जी
फिर हम बोल रहे हैं कि अ, हे भगवान मेरे साथ ऐसा क्यों, तो वहां पे गलत कौन?
हम्म। जी
मैं, है ना।
जी मैं समझ गई, हाँ जी।
तो ये मैं आपके लिए नहीं, हर किसी के लिए कह रही हूँ कि जिसे भी लगता है उसकी लाइफ के अंदर प्रॉब्लम्स हैं, उसको पैसे की जरूरत है, या कोई कोर्ट केस है, या कि लास्ट नवरात्रि पे एक क्लाइंट थे, उनके ऊपर कोर्ट केस चल रहा था, मतलब कोर्ट केस क्या डाइवोर्स केस था उनका, और बेबी को लेकर था, मतलब दोनों का तो आपस में म्यूचुअल भी हो जाता, लेकिन क्यों कोर्ट तक पहुंचा?
हम्म हम्म।
क्योंकि दोनों जने उस बच्चे को लेना चाह रहे थे। उस समय पे एक रेमेडी बताई गई थी, लेकिन वो रेमेडी उस समय के नवरात्रों के अकॉर्डिंग थी। तो उसमें जो मेरे जो क्लाइंट थे वो उन टचवुड उन्हें बच्चे की कस्टडी मिल गई। और, और आप ये भी देखिए कि अदरवाइज होता क्या कि जनरली लेडीज को मिलती है, है ना। अगर इस केस में क्या होता है कि ज्यादातर मदर्स को मिल जाती है, लेकिन जो मेरे क्लाइंट थे वो फादर थे, और अल्टीमेटली उसकी कस्टडी जो है वो उनको मिली। क्यों? क्योंकि देखो ये उनकी किस्मत में होगा, लेकिन कुछ स्टार्स ऐसे बन गए कि वो चीज उनसे छिन रही थी, तो उसमें जरिया बन के कोई, अ, इस तरह से चीजें आई उनकी लाइफ में जिससे उन्होंने ये रेमेडी करी, और उसके बाद उन्होंने लेकिन दिल से करी और उसमें उनको जीत मिली। ठीक है, तो ये चीजें जो हैं ये नहीं है कि ये सिर्फ, अ, हम इसलिए बताते हैं कि नहीं ठीक है लोग क्लास ज्वाइन कर लें, ये हो जाए वो हो जाए, ऐसा कुछ नहीं है। ये वाकई असरदार Remedies होती हैं। तभी, अ, जैसा मैंने बोला कि नाइन डेज के अंदर जो माता रानी की जो, अ, एनर्जीज हैं वो सारी इन चीजों को एनहेंस करती हैं। ठीक है, आप खुद देखिए, अगर आप, अ, क-, किसी कीर्तन में जाते हैं, जितनी देर आप कीर्तन में बैठते हैं आपका दिमाग में कोई आलतू फालतू ख्याल नहीं आएगा। ठीक है, आप पूरी तरह से वहां होते हैं। और कई बार आप ये भी देखते हैं कि आपको समझ नहीं आ रहा और आपकी आंखों से आंसू बहते चले जा रहे हैं।
वो क्यों होता है? क्योंकि वहां पे उस समय पे माना जाता है कि जहां पे पाठ पूजा चल रही है या वहां पे आ, किसी तरीके की आ, ऐसी प्योर एनर्जीज हैं जो आपको फील कर रही हैं या आप उनको फील कर पा रहे हो, ठीक है। उस समय पे जब आंसू आते हैं तो उसका कारण ये नहीं होता कि हम दुखी हैं सिर्फ इसलिए आ रहे हैं, वो आपको समझ भी नहीं आएगा, लेकिन आपको अच्छा लगेगा। उस समय पे उन आंसुओं में भी आपको अच्छा लगता है। वो क्यों? क्योंकि उस समय की एनर्जीज बहुत प्योर होती हैं। आपको गुड हेल्थ के लिए Remedies बिल्कुल दी जाएंगी, उसके अंदर प्रॉपर्टी सेल करने का भी बताया जाएगा। और जसवीर जी, जसवीर जी लिख रहे हैं कोर्ट केस चल रहा है, वो जल्दी खत्म हो जाए तो ये कोर्स ज्वाइन कर लीजिए। आपको जैसे मैंने बताया, आपको कोर्ट केस के लिए भैरव यंत्र का जो कवच है, भैरव कवच, वो आपको सिखाया जाएगा कि वो आपने कैसे बनाना है और उसको जब आप यूज करेंगे तो उसके बहुत अच्छे रिजल्ट्स आपको मिलेंगे। अब जैसे कई लोग क्या करते हैं कि नवरात्रि में सब कुछ कर लिया, ठीक है, और उसके बाद जैसे आ, आपने कन्या पूजन भी कर लिया, ठीक है। वैसे कई लोग हैं जो प्याज भी खाते हैं उन दिनों में या लहसुन भी खाते हैं, असूलन नहीं खाना चाहिए वो पूरे नौ दिन। और उसके बाद जब तक, ऐसा नहीं है कि अगर आपने कन्या पूजन कर लिया तो उसके बाद आप एकदम से खा सकते हैं। बहुत से लोग ऐसा भी करते हैं, नौ दिन नहीं खाएंगे, लेकिन अभी खेतरी उनके घर में है, मान लो आज सुबह कन्या पूजन किया, कुछ लोग अष्टमी करते हैं, कुछ नवमी करते हैं, कुछ लोग अष्टमी पे कन्या पूजन के बाद अपने घर में प्याज लहसुन शुरू कर देते हैं, तो वो गलत है। जब तक आपके घर में खेतरी पड़ी हुई है तब तक आप प्याज लहसुन का इस्तेमाल नहीं कर सकते। और ये भी नहीं करना होता है कि अभी आपने करा, अभी आपने कन्या पूजन किया और तुरंत आपने, क्योंकि जिन लोगों को प्याज वगैरह खाने की आदत है ना, उनको इतनी क्रेविंग शुरू हो जाती है, चाहे अदरवाइज वो सब्जी में कभी डाले या ना डाले, लेकिन ये क्योंकि दिमाग में होता है कि हमने इतने दिन नहीं खाना, तो वो पहले से ही ये शुरू हो जाता है, अच्छा अच्छा अभी इतने दिन के बाद हमने, हम खा सकते हैं। तो वो जैसे ही कन्या पूजन किया, वो खेतरी को उठा के ले जाते हैं या जल प्रवाह करने या मंदिर में रखने या पीपल के पेड़ के नीचे रखने। तो हमें ये भी नहीं करना चाहिए। हमें खेतरी हमेशा कोशिश करनी चाहिए कि एटलीस्ट आपके पास कुछ घंटे कन्या पूजन के बाद भी कुछ घंटे तक, सूर्य अस्त से पहले लेकिन कुछ घंटे तक आपके घर में रहे। और संडे के दिन कभी भी आप खेतरी प्रवाहित नहीं करेंगे, खेतरी अपने घर से बाहर नहीं रखेंगे, ठीक है। कितने लोग जानते हैं ये चीज कि हमें अ, खेतरी जो है उसको एक पर्टिकुलर टाइम के बाद ही घर से विदा करना चाहिए या उसको प्रवाहित करना चाहिए? कोई नहीं जानता?
आप अपने हैंड रेस कर सकते हैं या चैट बॉक्स में टाइप कर सकते हैं। शायद सभी को मालूम है मैम यहाँ पे।
ओके, गुड।
<laughs>
तो ये जो चीजें हैं ये हमारे लिए बहुत, हमारी लाइफ में इसका बहुत महत्व है। इन दिनों में किए हुए सभी चीजों का। अब मान लीजिए नवरात्रि जो हम फास्ट रखते हैं, अब लोग फास्ट रखते हैं तो वो क्या करते हैं, फास्ट से पहले आपने देखा होगा बहुत सारा सामान इकट्ठा करके ले आते हैं कि हमारे फास्ट है, कुट्टू का आटा भी, सुआ के चावल भी, साबूदाना भी, चिप्स भी, लड्डू भी फास्ट वाले, है ना, और अ, मतलब इस तरह की बहुत सारी चीजें। तो क्या ये सही है? अगर आप नवरात्रि का फास्ट कर रहे हैं उसका मतलब होता है कि आपको अपने, मतलब जिस समय पे हमारा पेट भरा रहेगा, ठीक है, उस समय पे आपका एक थॉट प्रोसेस अलग होता है। और जिस समय हमारा, मतलब एक होता है कि जरूरत से ज्यादा भर जाना, ठीक है, एक होता है इस तरह से कि ना बहुत भरा है ना खाली है। हमें नवरात्रों में एटलीस्ट वो चीज करनी चाहिए। इसमें तभी कहते हैं फलाहार लेना चाहिए। फलाहार का मतलब ये नहीं होता कि आप सारा दिन दोपहर में भी कुट्टू का कुछ खा लें, रात में स्वांग के चावल खा लें, या दोपहर में आपने चावल खा लिए, रात में कुट्टू के आटे की पकौड़ियां बना के खा ली। तो ये आपको व्रत के फायदे नहीं दे रहा है। इसमें आप एक्स्ट्रा खा रहे हैं, इसमें आप एक्स्ट्रा वो कर रहे हैं। इसका मतलब होता है कम खाकर माता रानी की पाठ पूजा में अपने को लगाना, ठीक है, या अच्छे कामों में लगाना। ये मतलब नहीं है कि आप सारा दिन, सबके वीडियोस ऑफ हो गए, क्या ये क्लास इतनी बोरिंग लग रही है? एक बारी चैट बॉक्स में मैसेज कर देंगे। मुझे लग रहा है मैं अपने आप से बातें कर रही हूँ। कैसे हो नमिता जी? आप अनम्यूट कर सकते हो।
अनम्यूट करिए नमिता जी।
राधे राधे। बढ़िया।
राधे राधे नमिता जी। मैंने कहा सबके कैमरास ऑफ हैं, मुझे लग रहा है कि ये क्लास क्या इतनी बोरिंग हो गई, जो मुझे लग रहा था कि अ, आप लोग बहुत एक्साइटेड होंगे कि बहुत अच्छी अ, क्लास आने वाली है और हम लोग पूरा फायदा उठाएँगे इन नौ दिनों का।
हाँ जी। हम्म,
लेकिन अ, जैसे सबके कैमरास ऑफ हो गए तो मुझे लगा कि आप लोगों को इंटरेस्ट नहीं आ रहा है, कुछ ऐसा है क्या?
नहीं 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 नहीं, क्लास तो बहुत अच्छी, बहुत इंफॉर्मेशन है।
Thank you so much. और भी कोई कुछ कहना चाहेगा? इस अ, एक बार ही अ, कमल जी, हम अ, अपनी क्लास का पोस्टर फिर से दिखा देते हैं और उसके बाद जी जी जी
जी मैम, अभी शेयर कर देता हूँ दोबारा। जी मैम, मैं आप सभी को दोबारा बताना चाहूँगा, जो हमारी ये क्लास है तीन दिनों के रहने वाली है, नवरात्रि स्पेशल Powerful Remedies, यानी कि कुछ ऐसी Remedies हैं जो केवल नवरात्रा में ही आपको एक अच्छा रिजल्ट दे सकती हैं, और इसके अलावा कुछ और Remedies मैम के द्वारा बताई जाएँगी।
जी
ये जो क्लास होगी ये थर्टी सितंबर को स्टार्ट हो रही है इवनिंग में फाइव पी एम को, यानी कि शाम को। और इसकी जो प्राइस रखी गई है seven hundred seventy seven rupees रखी गई है। जी मैम।
जी जी बिल्कुल सही। और इसमें आपको क्या क्या सिखाया जाएगा वो तो आपको बता ही दिया गया है।
एक मिनट, एक मिनट मैम।
जी
आप सभी को स्क्रीन पे हमारे अकाउंट नंबर दिखाई दे रहे होंगे। पेटीएम, गूगल पे या फ़ोन पे के थ्रू भी आप अपनी पेमेंट को हमें डिपॉजिट करवा सकते हैं। हमारा जो पेटीएम नंबर या गूगल पे का अकाउंट है eight five two seven one two seven four one nine पर आप पेमेंट डिपॉजिट करवा सकते हैं, या हमारे मोबाइल नंबर पर eight two zero nine six double seven nine seven nine पर भी हमें कॉल कर सकते हैं। आप चाहें तो ये स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, और मैंने दोनों ही जानकारियाँ आपके चैट बॉक्स में सेंड कर दी हैं। Thank you ma'am.
जी। अब मैं आपको एक और रेमेडी बताती हूँ जो कि है स्टक मनी निकालने के लिए। आपका पैसा कहीं फंस गया है, उसे आप निकालना चाहते हैं, ठीक है। उसके लिए आप क्या करेंगे, एक वाइट कपड़ा लेंगे छोटा सा, ठीक है। एक वाइट कपड़ा लेकर रेड सिंदूर से उसके ऊपर जिससे आपने लेना है उसका नाम लिखेंगे, और उसमें काले तिल हम डाल देंगे। काले तिल उसमें भरकर उसे आप बांध दीजिए, ठीक है। और माता रानी का ध्यान करते हुए उसे आप माता रानी के मंदिर में रख सकते हैं, ठीक है। घर के बाहर जो मंदिर होता है वहां पे, घर के मंदिर में नहीं, माता रानी के मंदिर में आप इसको चढ़ाकर आ जाएंगे। जो आपने व्हाइट कपड़े पे रेड कलर का, रेड सिंदूर से आपने नाम लिखा और इंटेंशनली कि ये जो पर्सन है ये मेरा पैसा इतने टाइम के अंदर मुझे लौटा देगा, ठीक है। और उस चीज को थोड़ी देर आपने फील करना है कि उसका आपके पास कॉल आया कि मैं आपको धीरे धीरे करके पैसा वापस कर रहा हूं, और आपने उस चीज को फील करना है। फिर आप उनसे, अ, उसके अंदर काले तिल भरेंगे और उसको कपड़े से अ-, अच्छे से उसको बांध करके फिर माता रानी के मंदिर में दे आएंगे, ठीक है। ठीक है, तो ये चीज आप, अ, करेंगे अगर आपका पैसा फंसा हुआ है, ठीक है। एक और रेमेडी आपको बता रही हूँ जिसमें आपको जो आपको अपने डेट्स क्लियर करने हैं, ठीक है। एक सेकेंड होल्ड कीजिए मम्मी, ठीक है। आपको डेट्स क्लियर करने हैं, ठीक है। आपके ऊपर उधार है, आपने वो, अ, खत्म करना है। उसमें आप क्या करेंगे,
नहीं लाएगी।
माता रानी, उसमें आप क्या करेंगे, आप एक दिया जलाएंगे माता रानी के आगे, ठीक है। और वाइट कलर का कपड़ा लेकर उसमें आप दो फिटकड़ी के टुकड़े, ठीक है, दो फिटकड़ी के टुकड़े आप उस वाइट कपड़े में बांध देंगे, ठीक है। और माता रानी से प्रे करेंगे कि आपके ऊपर जो भी, अ, मतलब अमाउंट है, ठीक है, आप बोलेंगे कि मेरे ऊपर इतना उधार है और ये उधार मैं इतने टाइम के अंदर अंदर चुका सकूं, हे माता रानी मुझ पर कृपा करो। और ये बोल के आपने क्या करना है, वो जो आपने, अ, फिटकरी जो बांधी है उस कपड़े के अंदर, उसे आप लेके पीपल के पेड़ के नीचे दबा देंगे, ठीक है। थोड़ी सी मिट्टी वो करके उसके अंदर आप इसे दबा देंगे।
ठीक है, पीपल के पेड़ के नीचे। और आठ साल से कम उम्र की किसी कन्या को उस, आ, कुछ भी फुटवेयर, चप्पल, जूते, कुछ भी, वो आप उसे डोनेट करेंगे। आठ साल से कम उम्र के किसी नीडी बच्चे को आप जूता या चप्पल डोनेट करेंगे, ठीक है। ये आप शनिवार के दिन कर लीजिए, बहुत अच्छा है। नवरात्रों में ही शनिवार के दिन कर सकते हैं आप। ये हमारे ऊपर से कोई भी अगर हमारे ऊपर ऋण है तो उससे हमें मुक्ति मिलेगी, ठीक है।
एक्सक्यूज मी मैम, शायद एक दो क्वेश्चन चैट बॉक्स में भी हैं, शायद किसी ने पीपल के पेड़ का कुछ पूछा है, अगर आप।
जी जी जी, हाँ, मैं देख लेती हूँ, सॉरी।
जी जी, वो कह रहे हैं कि पीपल का पेड़ शायद अवेलेबल नहीं हो तो उसका भी कुछ है अल्टरनेट?
देखिए, पीपल का पेड़ अगर मान लीजिए आपके घर के आसपास नहीं है, अगर आपके घर से थोड़ी दूरी पे अगर मंदिर है, मंदिर में होता है अक्सर, ठीक है, मन वहां पे अगर हो तो बहुत अच्छी बात है। पीपल का पेड़ इस चीज के लिए ज्यादा शुभ माना गया है, ज्यादा जल्दी इफेक्ट्स आने के लिए। अगर वो नहीं है, ठीक है, अगर मान लीजिए कि आपके आसपास कोई मंदिर भी नहीं है और पीपल का पेड़ भी नहीं है, ठीक है, उस केस में आप क्या करेंगे, इसे ले जाकर शनिदेव के वहां पे रख देंगे, ठीक है।
राधे राधे मैम।
राधे राधे मैम,
मैडम बस दो तीन लोगों को थैंक्स बोलना था। वेलकम टू द क्लास है ना, Arun ji welcome to the class, Bharti ma'am welcome to the class, Smita ma'am welcome to the class. और भी जिन्होंने पेमेंट किया और स्क्रीनशॉट शेयर कर दीजिएगा तो मैं आपको अभी पेड क्लास में ऐड करवा दूंगी जी।
थैंक यू आप सबको।
रिकॉर्डिंग मिलेगी, इस वाली भी वीडियो की रिकॉर्डिंग मिलेगी, क्लास की भी रिकॉर्डिंग आपको मिलेगी, पर जो पेड क्लास में होगा उसी को इस क्लास की रिकॉर्डिंग मिलेगी। And it's just a triple seven. Kamal ji एक बार है ना पोस्टर शेयर कर देंगे प्लीज।
जी मैम।
तो ये जो क्लास है तीस सितंबर से थर्टीएथ सितंबर से शुरू होने वाली है, यानी मंडे से शुरू होने वाली है और ती-, तीन दिन लगातार चलेगी, शाम को पाँच बजे चलेगी, जिसकी रिकॉर्डिंग मिलेगी आपको।
जी मैम।
इसमें आप नवरात्रि से रिलेटेड जितनी भी पावरफुल Remedies हैं कि नवरात्रि में उन Remedies को करके यहाँ पर आपको पूरा डिटेल मेंशन है इस पोस्टर में, आप इसका एक स्क्रीनशॉट ले सकते हैं।
और उस क्लास को करने के लिए आपको जस्ट एनर्जी एक्सचेंज ट्रिपल सेवन रखा गया है, जिससे ज़्यादा से ज़्यादा लोग बेनिफिट ले सकें। आपको इसमें ज़्यादा इन्फॉर्मेशन चाहिए तो you can connect on eight two zero nine six double seven nine seven nine पर आप कॉल कर सकते हैं या व्हाट्सएप ड्रॉप कर सकते हैं। और जिन्होंने भी पेमेंट की है, वेलकम टू द क्लास। हे, अ, स- कमल जी, पेमेंट का भी पोस्टर दिखा दीजिए प्लीज।
जी मैम, जी जी। आप सभी को स्क्रीन पर <clears throat> पेमेंट की डिटेल दिखाई दे रही है।
जी
आप हमें क्यूआर कोड के द्वारा स्कैन करके पेमेंट कर सकते हैं, गूगल पे कर सकते हैं eight five two seven one two seven four one nine पर, या आप हमें नीचे दिए गए मोबाइल नंबर से कंसर्न कर सकते हैं। आप हमारे एच डी एफ सी अकाउंट में भी डिपॉजिट करवा के पेमेंट को डिपॉजिट कर सकते हैं। थैंक यू जी।
जी सर, आप इसका स्क्रीनशॉट ले लें, पेटीएम, जीपे, फोन पे नंबर उस पर मेंशन है। जी ठीक है मैम, क्लास कंटिन्यू करते हैं ना।
जी जी जी। चैट बॉक्स में मैं देख रही थी कि किन्होंने पूछा है कि अ, इस पे कुछ डिस्काउंट दे दीजिए। तो अ, मैं ये कहना चाहूंगी कि देखिए, हम लोग अगर बाहर भी जाते हैं, ठीक है, खाना खाने अगर बाहर चले जाते हैं या वैसे ही किसी दोस्त के साथ थोड़ा सा बाहर निकल जाइए तो पता चलता है कि हजार रुपया कब चला गया हमें पता ही नहीं चला। ये तो तब है जब हम प्लान्ड वे में कुछ खाने नहीं जाते, ठीक है। और यहाँ पे हम बात कर रहे हैं कि हम इन नवरात्रों में माता रानी से हम वो मांग रहे हैं जिसकी हमें जरूरत है और हम चाहते हैं कि वो चीजें हमें मिलें, है ना। और हम एक एनर्जी लेना चाहते हैं, हम उस एनर्जी का इस्तेमाल करना चाहते हैं। तो इसलिए आप देखिए कि वहां पर अगर ये, अ, चा-, अगर एनर्जी एक्सचेंज रखा गया है तो बहुत सोच समझ के रखा गया है।
मैम वैसे भी ट्रिपल सेवन जो अमाउंट है उसमें से जितनी भी आप रेमेडी सिखाने वाले हो उसमें से एक भी रेमेडी आपकी लाइफ में अगर इम्पैक्ट ले पाई या आप आगे किसी को फॉरवर्ड कर रहे हैं तो उसके लिए तो बहुत नॉमिनल अमाउंट है, मतलब कुछ अमाउंट ही नहीं है।
जी जी बिल्कुल।
एक बार आप क्लास ज्वाइन करेंगे तो आपको समझ में आएगा ये ट्रिपल सेवन की क्लास नहीं है, इससे मोर देन दैट है।
एग्जैक्टली, क्योंकि जो लोग अगर इस फील्ड में है, ऑकल्ट में या हीलिंग में है, वो लोग ये Remedies किसी और को भी करके दे सकते हैं। मान लीजिए आपने वो पोटली बनाई, आपने वो पोटली बनाई, आप उस पोटली को किसी और के लिए भी बना सकते हैं। और ये चीजें जो होती हैं वो हम किसी को भी फ्री में नहीं देते, तो उससे हम कुछ ना कुछ एनर्जी एक्सचेंज लेते हैं। जैसे मैंने आपको बताया कि इसके अंदर हम आपको बताएंगे कि आप, अ, किस तरह से वो जो आपकी, अ, पोटली।
मैम वन सेकेंड है ना, वन सेकेंड, एक चैट में मैसेज है।
जी जी जी।
Eight two zero nine six double seven nine seven nine पर आपको स्क्रीनशॉट शेयर करना है। आपकी स्क्रीन पर ये जो नीचे दिया हुआ नंबर है eight two zero nine six double seven nine seven nine पर आप स्क्रीन शेयर स्क्रीनशॉट शेयर कर सकते हैं। वन सेकेंड है ना। और अभी एक क्वेश्चन था कि ये पेटीएम जी पे फोन पे नंबर ये है eight five two seven one two seven four one nine. जी मैम बताएं, आप कुछ कह रहे थे।
हाँ जी, हाँ जी, मैं कह रही थी कि जिस तरह से आपको ये बताया गया है कि आपको अष्ट सिद्धि पोटली बनानी सिखाई जाएगी, और ये आप जो है इस पोटली को आप तीन दिन बना सकते हैं, मतलब फर्स्ट नवरात्रि पे, थर्ड को, फिफ्थ को और सेवेंथ को। अब मान लीजिए आपको ये लगता है कि मैं अपने किसी नोन को या आप किसी को जानते हैं कि भी उसको जरूरत है इसकी, या आप उसको ये बनाकर अपनी तरफ से भी दे सकते हैं, ठीक है। तो आप देखिए कि आपने उस पे आप उसको फ्री तो देंगे नहीं, एनर्जी एक्सचेंज कुछ तो लेंगे, क्योंकि ये चीजें अगर हम फ्री में करते हैं किसी के लिए तो उतना वर्क नहीं करती हैं। जब हम उसके लिए चाहे कुछ भी अमाउंट उसके लिए अगर हम पे करते हैं तब होता है, मतलब उसके बदले में कुछ भी एनर्जी हमें एनर्जी एक्सचेंज की तरह से हमारे को उसको कुछ ना कुछ देना होता है, ठीक है। अब इस केस में क्या होता है कि आप अगर मान लीजिए किसी के लिए करते हैं तो आप उससे जो भी अमाउंट आप सोचें आप उससे ले सकते हैं। ये मैं उनके लिए बता रही हूँ जिनको ट्रिपल सेवन ज्यादा लग रहा है, ठीक है,
लवली दा नंबर पिला दे जरा।
ठीक है। आ, वो व्हाइट कपड़े के साथ ही आपको दबाना है।
मैम, मैम एक क्वेश्चन है चैट में, कितने घंटे की क्लास होगी डेली?
जी जी जी। हम्म।
अगर एक से डेढ़ घंटे की?
अगर तीन दिन च-, अगर हमारी चलती है तो एक एक घंटे की, अगर हम इसे दो दिन में खत्म करना चाहें तब हमें इसको ऑलमोस्ट डेढ़ घंटा करना होगा।
मैडम अ, रोज एक घंटे की क्लास करेंगे।
तो एक घंटे की क्लास अगर हम ज्यादा कंफर्टेबल हैं।
ज्योति मैम मैं अभी आपको चैट में पेमेंट डिटेल और पोस्टर दोनों दोबारा शेयर कर देती हूँ।
जी जी।
जी।
मिला दे जरा।
मैडम आप म्यूट हो।
हाँ जी, हाँ जी, सो सॉरी, सो सॉरी। हाँ जी, ये एक्चुअली मैं, अ, इधर देख रही थी, अ, दीपांशी जी बोल रहे हैं कि, अ, ma'am Australia we don't have people का पेड़। इसके लिए मैंने आपको अल्टरनेट बताया कि अगर पीपल का पेड़ नहीं है तो आप इसे, अ, अगर शनि देव की, अ, अ, मूर्ति है तो आप वहां पर रख सकते हैं मंदिर में। आई होप मंदिर तो होंगे, तो आप इसे शनि महाराज जी की मूर्ति के वहां पे रख सकते हैं या फिर जल प्रवाह कर सकते हैं। ठीक है जी। अ, मैं इसमें से देख रही हूँ, एक आधा क्वेश्चन और देख लेती हूँ, फिर हम नहीं तो क्लास को। जी हाँ, वाइट कपड़े के साथ ही हम पेड़, अ, पेड़ में इसको दबा देंगे। ठीक है जी। आई होप आप सब समझ गए होंगे कि हमें कैसे इन नौ दिनों में कैसे माता रानी की आराधना करनी है, कैसे इन नौ दिनों में अपनी लाइफ में हमें खुशियां लेकर आनी है, कैसे हम, अ, उस एनर्जी के साथ कनेक्ट हो सकते हैं और अपनी लाइफ में छोटी-छोटी Remedies करके कैसे हम अपने दुखों से या अपनी परेशानियों से बाहर आ सकते हैं, अपनी ब्लॉकेजेस को खत्म कर सकते हैं। सो, अ, मैम, अ, क्या हम इस क्लास को खत्म करें? अगर किसी का कोई और क्वेश्चन नहीं है, आई गेस मैंने।
अगर किसी का कोई क्वेश्चन है तो अपना हैंड रेज कर सकता है। मैम एक दो क्वेश्चन ले लेते हैं, फिर क्लास का वाइंड अप करेंगे।
जी जी, अर्श जैन का हाथ, अ, हैंड रेज है, कैमरा ऑन
जी जी जी
हाँ, hello.
करना पड़ेगा। और, अ, अर्श
बिल्कुल, कैमरा ऑन करिए तो ही आपका क्वेश्चन लिया जाएगा।
Okay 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 ma'am. Ma'am आपने जो अभी जो फर्स्ट रेमेडी बताई थी वो लौंग वाली और केले के पेड़ की, तो मैम जैसे केले का पेड़ हम लोगों ने घर में लगा लिया तो बाद में उसको जैसे छत पे रख के उसकी पूजा भी कर सकते हैं हम लोग?
आ, कर सकते हो।
क्यों अ, क्योंकि मैम फिर उसको विसर्जन करना पड़ेगा या फिर कैसे उसको बा, बाद में नौ दिन के बाद मंदिर में देना पड़ेगा?
किसको?
केले के पेड़ को मैम।
नहीं, उसे आप, उसे आप ऐसा करेंगे ना, वैसे तो आप अगर, अ, बाहर ही अपने घर के बाहर जैसे मंदिर में केले के पेड़ लगे हुए होते हैं ना, तो वहां पे आप लगा सकते हैं।
हाँ जी, हाँ जी।
केले का पेड़ लगान, वो सिर्फ उतने दिन के लिए लगाने के लिए नहीं बोला, वो मैंने बोला है कि वो आप केले का पेड़ कहीं लगाइए।
ओके।
देखिए केले का पेड़ अगर आपने देखा होगा, हाँ, वो प्लांट करना है, क्योंकि केले का पेड़ जो है आपने देखा होगा कि उसके बाद आपने एक लगाया और वो कितने बन जाते हैं।
अच्छा प्लांट करना है, अच्छा प्लांट करना है, अच्छा अच्छा। हाँ जी। हाँ हाँ जी हाँ जी।
तो एक तरीके से वो फैमिली बढ़ रही है, है ना। तो उस तरह से उसका ये मतलब है।
यस मैम।
तो आप इसे अपने घर के बाहर लगा दीजिए, किसी मंदिर में लगवा दीजिए, मतलब ऐसी जगह पे लगवा दीजिए कि भाई अ, अगर ब- मान लीजिए आप अपने घर के बाहर नहीं लगवा सकते तो किसी ऐसी जगह लगा दीजिए जहाँ लोग उसको पूजें।
मैम अ, केले के पेड़ की जैसे हम लोग भी पूजा करते हैं तो उसको हम लोग छत पर लगाकर भी उसको जैसे रोज में अपनी पूजा कर सकते हैं।
अब जनरली कहा जाता है कि अगर हम Remedies के तौर पे अगर केले का अ, करते हैं ना पूजा या ऐसे, तो वो हम प्रेफर करते हैं कि घर के बाहर जो केले का पेड़ हो।
हाँ, अच्छा ओके मैम। मैम नॉर्मली जैसे हम लोग थर्सडे में केले के पेड़ की पूजा करते हैं तो मैम वो लगा सकते हैं?
ठीक है। हाँ जी, ये जो देखिए केले का पेड़ एक केली का होता है, केली का नहीं, केले का पेड़ ही।
हाँ जी मैम।
हाँ जी, हाँ जी, बिल्कुल।
तो उसको हम लोग घर में या छत पे भी रख के अपनी नॉर्मल वाली पूजा कर सकते हैं उससे।
जी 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 जी।
जैसे कहते हैं ना कि बहुत से लोग कहते हैं कि केले का पेड़ घर में नहीं लगाना चाहिए, तो वो चीज
इसीलिए मैंने आपको इससे पहले यही चीज बोली थी कि जनरली हम लोग ये कहते हैं कि जब आप केले की पूजा करते हैं तो वो घर के बाहर करनी चाहिए, जो घर के बाहर पेड़ है, है ना।
जो मंदिर वगैरह में होता है।
जी जी जी।
Okay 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 ma'am.
ठीक है, बाकी आप लगा सकते हैं घर में, लगाने में उसमें कुछ नहीं है, आप घर के बाहर अगर एरिया है तो आप वहां पे लगा सकते हैं। जी
जी, किसी और का कोई क्वेश्चन है तो अपना हैंड रेज करिए और प्लीज़ कैमरा ऑन रखिए तो ही क्वेश्चन लिया जाएगा, अदरवाइज आज के लिए मैम क्लास को यहीं ओवर करें।
जी जी, आई गेस किसी का आप कोई और क्वेश्चन नहीं है।
चलिए मैम, तो मैं आपका बहुत बहुत धन्यवाद दोबारा करना चाहूँगा कि आपने अपना समय दिया सभी को, और जो लोग यहाँ पे आए हुए हैं इस वेबिनार में उनका भी बहुत बहुत धन्यवाद करता हूँ कि आप लोगों ने अपना कीमती समय निकाला।
जी, आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद अपना कीमती समय निकालने के लिए। राधे राधे।
राधे राधे मैम, जय श्री श्याम सभी को। सभी आप अनम्यूट कर सकते हैं।
जय श्री
राधे राधे।
राधे राधे।
राधे।